पूरी तरीके से गायब है और खबर ये है कि करनाटक में हुए उपचिनाओं में जिसमें तीन लोग सभा के चुना हुए दो विधान सभा के चुना हुए उसमें बीजेपी बूरी तरीके से हार गई है पांच में से चार सीटों पर कॉंग्रेस और जेडियस गठवंदन की जीत हुई है जबकि बीजेपी को सिर्फ एक सीट से संतोस करना पड़ा है बिधान सभा की दोनों ही सीटे हारी है बीजेपी और लोग सभा की तीन में से एक सीट बीजेपी बचाने में सक्षम रही है आखिर मीडिया के लिए ये खबर क्यों नहीं बनी उसी मीडिया के लिए जो भारती जनता पार्टी में बहुत सामानने से नेता जॉइन करने पर भी बड़ी-बड़ी हैडिंग लगा कर खबर बेशती है बड़ी-बड़ी चर्चा करवाती है किसी भी पार्टी की एक वंदन ने सरकार बना ली लेकिन सबसे बड़ी पार्टी वहां बीजेपी थी तो उस सबसे बड़ी पार्टी के रहते हुए जब बाद में उप्चनाव होते हैं तो क्या वज़य है कि उसी उप्चनाव में लोगसभा में भी विहारती है और विधान सभा चनाव के में भी बिकल्ब क्या है उस बिकल्ब हीलता की स्थिती में मैं बताता हूँ कि बिकल्ब क्या है उत्तर प्रदेश उसका उधारन है गोरकपुर सीट कैराना सीट फूलपुर सीट जहां पर खुद सीम योगी आदितनात की सीट थी गोरकपुर वहां से उनकी सीट भी हा रहे थे डिप वक्ष के मुद्दे जो समान मुद्दों पर आके समान धरातल पर आके चुनाव लड़े गए थे शायद यही बज़े थी कि उत्तर प्रदेश में भी पठकनी दी गई थी और अभी करनाटक में जो जीत हुई है उसकी भी बज़े थी कि वहाँ पर कॉंग्रेस और एक वहाँ प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी की बीजेपी को ये कहा जाने लगा कि बीजेपी के किले को तोड़ना अवेद्ध है और अब ये आ गई कम से कम 20-25 सालों के लिए उस 2014 के बाद से अभी तक 2018 तक तक तकरीवन 30 लोग सभा के उप्चनाव हुए हैं इन 30 लोग सभा के अजय ये रही कि कहीं न कहीं पर मिलके चुनाव लोले गए या लोग भारती जंता पार्टी की नीतियों से बहुत अच्छी तरह से धीरे धीरे पर्चित होते चले गए कि जो कहा गया वही जुमला था आमेशाह ने खुद बीच में सुईकार कर लिया कि 15 लाख रुपे की बात जो हमने कही थी बहुत चुनाव में कह दी जाती है वो एक जुमला था अब हम आपको सिलसले बार ये बता देते हैं कि कहां कहां 2014 के बाद उपचुना हुए लोग सभा के और कहां कहां BJP हारी और कहां कहां कौन-कौन जीता 2014 में भारती जंता पार्टी की सरकार बनने के बाद पहली लोग सभा के चुना हुआ महाराष्ट की बीड़ सीट पर जहां भाजपा जीती पहले भी यहां BJP ही थी गुजरात की बडोदरा सीट पर उपचुना हुआ भाजपा जीती पहले भी यहां पर BJP ही थी मैनपुरी म उप्चना हुआ समाजबादी पार्टी जीती, पहले भी यहाँ समाजबादी पार्टी थी, कंदमाल उड़िसा की एक सीट है, वहाँ पर वीजू जनता दल, यानी कि वहाँ का जो सत्ताधारी दल है, छेतरी दल, नमीन पतनाये का वीजू जनता दल वो जीता, उसी तरीके से मेंधक सीट है तेलंगाना की वहाँ TRS ने चुनाओ जीता ये 2014 के मैंने बताए 2015 के उप्चनाओ में रतलाम सीट पर चुना हुआ मद्ध प्रदेश में कॉंग्रेस जीती यहाँ पर BJP पहले थी लेकिन कॉंग्रेस ने सीट उससे कब जाली वारंगल तेलंगाना की एक लोकसवा सीट है वहाँ पर TRS जीती वन गाओं पश्चे मंगाल की जो सीट है वहाँ पर All India तरणमूल कॉंग्रेस जीती 2016 में जो उप्चना हुए उसमें लखीमपूर एक सीट है असम में वहाँ पर जीती सहडोल सीट है मद्यप्रदेश वहाँ पर भाजपा जीती कुछ बिहार सीट है पश्चे मंगाल की वहाँ पर TRS जीती तमुलक सीट है पश्चे मंगाल की वहाँ भी भी AITC यानि की TRS जीती तोरा सीट है मेघाले में वहाँ पर NCP ने जीत दर्ज की अब 2017 के उप्चनाव हम बता देते हैं पंजाब की अमरतसर सीट पर कॉंग्रेस जीती पंजाब की गुरदासपुर सीट पर उप्चनाव हुआ वहाँ पर कॉंग्रेस जीती पहले BJP थी वहाँ पर अजमेर सीट पर कॉंग्रेस जीती जबकि पहले वहाँ पर भाजपा थी पश्चिम मंगाल की उलवेरिया सीट पर AITC यानि की तरनभूल कॉंग्रेस जीती UP की गोरगपुर सीट पर सपा और बसपा का गठवंदन जीता जहां पर पहले भाजपा थे काविस्थी डिप्टी सीट पर RJD जीती UP की केराना सीट पर राष्टी लोगदल जीता करनाटक की बेलारी सीट पर कॉंग्रेस प्लस JS का गठवंदन जीता करनाटक की सिमोगा सीट एकमातर सीट जो बीजेपी ने अपने खाते में रखी मांडिया सीट करनाटक की JDS प्लस कॉंग्रेस जीती महराष्ट की भंडारा गोदिया सीट NCP ने जीती महराष्ट की पालघर सीट BJP ने अपने खाते में रखी और नागलेंड में BJP समर्थित NDPP को जीत दर्ज हुई कुल मिलाकर हमने आपको 30 लोगसभा के उपचनाओं का बेवरा दिया उस 30 लोगसभा के उपचनाओं में इसपश्ट है कि महराष्ट की बीड गुजरात की बढोदरा असम की लखीमपुर मद्यपरदेश की सहडोल और अभी करनाटक की सिमोगा ये केबल 5 सीटे हैं जो बीजेपी बचाने में सक्षम रही है बाकी 30 लोगसभा चनाओं में से 25 लोगसभा चनाओं में उसको बुरी तरह हार का सामना करना पड़ा है तो अब ये बात सामने मतलब साबित करने के लिए रही नहीं जाती कि प्रधानमंतिरी नरेन मोदी और भारती जनता पार्टी अवेद है क्योंकि जहां पर बिबक्ष ने एक जुटता दिखाई है जहां पर छेत्री पार्टी उन्हें अपनी ताकत दिखाई है वहां बीजेपी को बुरी तरीके से हार लगी है इसका मतलब कि जहां ऐसा हो गया था कि कॉंग्रेस के खिलाफ लोगों में गुस्सा था तो जहां जहां कॉंग्रेस के खिलाफ लोगों ने गुस्सा दिखाया वहां पर भारती इंता पार्टी को जिता दिया लेकिन जहां पर कॉंग्रेस शेत्री दलों के साथ गठवंदन कर लिया, वहाँ पर उसको जीत हासिल हुई है, यह लोग सभा की उप्चनाओ इस पर श्चतौर पर कहते हैं, कि अब लोग सभा की बात ही नहीं है, करनाटक में दो सीटों पर उप्चनाओ हुए, विधान सभा में, जाम खड़ी, जिसमें कॉंग्रेस प्लस सपा का बाहर से समर्थन था, यह सारी पार्टियां मिलकर जीती, कंडियर्ट वो सपा का था, यूपी की नूरपूर में, उसी तरीके से महराष्ट की पलुस कादे गाओं, बिहार की जोकी हाट, जारखंडी की गोमिया, जारखंडी की सिल्ली, केरल की चेंगानूर, मेघाल की अमपाती, पंजाब की साहकोट और पश्यम मंगाल की महशेश तला, यह सारी सीटों पर बीजेपी हार गई, उसी तरीके से बिहार में पांच विधानसभा सीटों पर उप्चना हुए, जिसमें तीन पर आरजडी जीती, एक पर जीडी यू और एक पर बीजेपी, ने वादे किये थे वो पूरी न करने के कारण, लोकसभा चुनाओ, उप्चनाओं में, विधानसभा उप्चनाओं में हारती चली जा रही है, और भक्त गण एक ही रट लगाए हुए हैं कि आखिर सामने विकल्प क्या है, तो इस सामपरदाइक्ता के खिलाफ विकल्प क् भी लोग खेतों, गाओं से ले जाने में डर रहे हैं, ऐसे समय में गाओं की बढ़ती हुई जनसंख्या, किसानों की पैदावार के लिए नुकसान दे बन रही है, इसके लिए जम्मेदार कौन है और इसके सामने विकल्प क्या है, रोजगार, घटते हुए रोजगार, द सभी लोगों के बीच में कोई नो कोई मदवेद निकल कर सामने आये, चाए वे आई भी हो रहो हो, कुछ भी हो, तो कुल मिलाके लोगों को इन सारी बातों को ध्यान रखना है, अपने मुद्दों को सोचना है, छदम मुद्दों में उलचकर बोट नहीं डालना है, और जाती है, विकास का मुद्दा खत्म हो चुका है, तो मेरा अन्रोध है निसन जनमत की माध्यम से, कि विकास के मुद्दे को जीवित रखें, और धारमिक्ता को बढ़ावा कम से कम दें, क्योंकि ये देश वैज्ञानिक सोच की आधार पर चलता है, और देश का समीधान भी की जाती है, क्योंकि बुद्ध का जो मानसिक्ता थी, विचारधारा थी, वो बुद्धी से उपजी हुई थी, और वो हमेशा कहते थे, कि पहले सोचो, समझो, तब मानो, तब जानो, यही मेरा आपसे अन्रोध है, देखते ही रेनेसल जनमत, जागरूक रहिए, सजग रहि किया, तो प्लीज सस्क्राइब कर ले, और उस बेल आइचन तो जरूर क्लिक करें, जिससे जो मेरे न्यू वीडियो है,